तो नाम तय है, ऐलान होना बाकी है। MP के 12 Congress उम्मीदवारों पर मुहर लग चुकी है। सूत्रों के हवाले से ये जानकारी है। News18 के पास संभावित उम्मीदवारों की List भी है। आज List जारी हो सकती है। कल सीईसी की बैठक में सहमति बनी और अब कहा जा रहा है कि अब जल्द ही जो है नाम सामने आ जाएँगे। Madhya Pradesh के लिए जो नाम Congress की तरफ से तय किए गए हैं, जो उम्मीदवार मैदान में Congress को उतारने हैं Madhya Pradesh में, उनके नाम लगभग तय हो चुके हैं, मुहर लग चुकी है, बस ऐलान होना बाकी है। इंतजार किया जा रहा है कि आखिर कब इसका ऐलान होगा। कल सीईसी की बैठक हुई, इससे पहले भी बैठक हुई और तब भी कहा जा रहा था कि अब जल्द ऐलान होगा और कल फिर जब बैठक हुई तो अब यही कयास लगाए जा रहे हैं कि आज शाम तक पहली सूची Congress जारी कर सकती है। संभावित नामों की List भी हम आपको दिखा रहे हैं। संभावित नामों की आप राइट एंड लेफ्ट में देख सकते हैं। जो संभावित नाम आपको शो हो रहे हैं, ये जो है ये वो नाम है जो मैदान में उतारे जा सकते हैं Congress के द्वारा। Madhya Pradesh का हम, हम Madhya Pradesh की बात कर रहे हैं। संभावित उम्मीदवार कौन-कौन हो सकते हैं, उनके नामों की List आपके टेलीविजन स्क्रीन पर आप देख रहे हैं। कांतिलाल भूरिया है, वहीं सिद्धार्थ कुशवाहा है, प्रियव्रत सिंह है, पंकज उपाध्याय है, फूल सिंह बरिया है, nakul nath हैं। तो ये वो संभावित नाम हैं जिनकी सूची हम आपको दिखा रहे हैं और तैयार अब Congress की तरफ से भी सूची कर ली गई है। ये कयास लगाए जा रहे हैं कि शाम तक ये हो सकता है कि पहली सूची 12 से 15 नामों की सूची Congress जारी कर दे या उससे ज्यादा नाम भी इसमें हो सकते हैं। तो बस इंतजार है कि आखिर Congress कब ये सूची जारी करेगी, क्योंकि Congress के लिए बड़ी मुश्किल हो रही है। विधानसभा में जिस तरह से करारी हार Congress ने देखी, उसके बाद बड़ी मुश्किल Congress के लिए हो रही है ये चुनाव करना कि आखिर मैदान में किसको उतारना है। ज्यादा जानकारी के लिए वासु हमारे साथ जुड़ गए हैं। वासु, संभावित नामों का तो हम लगातार जिक्र कर रहे हैं, दिखा भी रहे हैं दर्शकों को, पर अब क्या करें और क्या लगता है कितना इंतजार और करना होगा Congress की List के लिए? क्या आज ही List आ सकती है, ऐसे कयास है?
निश्चित तौर पर देखिए, कल एक महत्वपूर्ण बैठक हुई थी सीईसी की और उसके पहले भी कई राउंड की बैठकें जो है भोपाल से लेकर दिल्ली तक हो चुकी हैं और Congress ने संभावित नामों को लेकर एक लंबा डिस्कशन किया है। पहले दो दो तीन तीन नाम के पैनल बने और फिर अब एक एक नाम को शॉर्टलिस्ट कर लिया गया है। ये सूत्रों के हवाले से खबर मिल रही है। करीब एक दर्जन सीटों पर Congress ने अपने प्रत्याशी तय कर लिए हैं, जिसमें अगर बड़े नामों की बात करें तो झाबुआ रतलाम से कांतिलाल भूरिया का जो पूर्व केंद्रीय मंत्री है उनका नाम सामने आया है। कमलेश्वर पटेल जो पूर्व मंत्री हैं उनका सीधी से नाम निकलकर सामने आ रहा है। सिद्धार्थ कुशवाहा का नाम सामने आ रहा है। इसके अलावा कई और नेता हैं जिनके नाम जो है इस पूरी संभावित नामों की सूची है जो लगातार हम दिखा भी रहे हैं उसमें सामने आ रहे हैं। जल्द ही Congress इन नामों की घोषणा कर सकती है। इस पूरे डिले की वजह यह भी माना जा रहा है कि जिस तरीके से लगातार Congress से बीजेपी की और नेताओं का दल बदल जारी है, उसके चलते Congress तमाम जो समीकरण है उनको देख रही है और थोड़ा सा इंतजार कर रही है सही समय का कि कब ये सूची जारी की जाए, क्योंकि Congress नहीं चाहती कि सूची जारी करने के बाद किसी तरीके की किरकिरी जैसी स्थिति बने, किसी प्रत्याशी का नाम घोषित हो जाए, उससे जुड़े हुए लोग या उसके क्षेत्र से आने वाले लोग फिर Congress का दामन छोड़कर बीजेपी में चले जाए, तो ऐसी कोई परिस्थितियां ना बने, इसको लेकर Congress बेहद सतर्क है। और दूसरी ओर Congress भली बात इस बात को भी जानती है कि पीएम मोदी का चेहरा सामने है, बीजेपी का मजबूत संगठन सामने है और उससे अगर लड़ना है तो बेहतर रूप से क्षेत्रीय सियासी तमाम, तमाम जो समीकरण होते हैं उनको साधना जरूरी होगा और इसलिए Congress लगातार मंथन भी कर रही है और यही वजह है कि इतना समय भी पार्टी को कहीं ना कहीं नामों की घोषणा करने में लग रहा है, क्योंकि दूसरी ओर तो बीजेपी 24 सीटों पर अपने नामों की घोषणा कर चुकी है।
हम्म ठीक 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 ठीक। वासु, लौटूंगी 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 आपके पास।
जी।
अशरफ काजमी भी हमारे साथ दिल्ली से जुड़ गए हैं। अशरफ, Congress में बैठकों का दौर लगातार चल रहा है, मंथन लगातार चल रहा है, क्या माने कि आज List आ सकती है? अगर Madhya Pradesh की आती है तो उसके साथ और कौन कौन से राज्यों की और कितनी List, कितने नाम, क्या कुछ हो सकता है, विस्तार से बताइए।
हाँ रितु देखिए, इस जो कल केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई थी तो आज उम्मीद की जा रही है कि Congress अपनी पहली सूची जारी कर देगी, खास करके Madhya Pradesh को लेकर। इससे पहले एक सूची जारी कर चुकी है Congress, अब Madhya Pradesh की बारी है। Madhya Pradesh में Congress को करने के लिए बहुत ज्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ इनको अपना मंथन ही करना है, क्योंकि बीजेपी ने इनके लिए पूरी पिच छोड़ दी है। बीजेपी ने अपने 24 उम्मीदवारों का ऐलान कर दिया, तो Congress के पास सामने अब ये समस्या है कि वो अपने जो उम्मीदवार हैं उनका जातीय समीकरण, क्षेत्रीय समीकरण और जो भाजपा का उम्मीदवार है वो कैसा है, कितना मजबूत है, उसकी क्या खामियां हैं, उसकी क्या कमजोरियां हैं, वो देखकर अपने उम्मीदवारों का ऐलान करना है।
हम्म
कल केंद्रीय चुनाव समिति की बैठक हुई थी और इस बैठक में करीब करीब एक से डेढ़ दर्जन के आसपास उम्मीदवारों के नामों पर सहमति बनी है, तो उम्मीद की जा रही है कि उतने ही नामों की सूची आज जारी हो सकती है।
हम्म
तो जैसे ही जो सूची जारी होगी तो जो ये इंतजार है वो खत्म हो जाएगा। लेकिन समस्या Congress के सामने जे क्षेत्रीय जातीय समीकरण को बिठाने की है, खासकर ये भी है क्योंकि अभी तक चुनाव भी की घोषणा भी नहीं हुई है, तो इससे पहले इतने समय पहले उम्मीदवारों की घोषणा करना से जो एक पार्टी के अंदर विरोध होता है उसको दबाने के लिए भी बीजेपी Congress जो है एक अपनी रणनीति के तहत काम कर रही है कि जी रितु।
ठीक जी हम्म ठीक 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 ठीक। बहुत बहुत शुक्रिया आप दोनों का ये जानकारी को साझा करने के लिए।